हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें लास्ट क्लास में आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोगों ने प्लेट विवर्तिक सिद्धांत पर विस्तार से एक चर्चा की हुई थी। और आज की इस क्लास में हमें महाद्वीपों का जो विस्थापन है इस पर चर्चा करनी है। और याद रखिए, सभी क्लासें आपकी UPSC और आपकी स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। आप में से बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल है, क्या ये क्लासें और भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो देखिए, आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप लोग स्कूल टाइम में हो या कॉलेज टाइम में हो या आप one day one day exam की तैयारी कर रहे हो, वो चाहे सेंट्रल लेवल का हो, स्टेट लेवल का हो, तो आप लोग अपनी परीक्षा के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिए और उसका सिलेबस देख लीजिए, पाठ्यक्रम देख लीजिए। अगर आपकी परीक्षा में भी भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण हो सकती हैं। महाद्वीपों का विस्थापन कहने का मतलब ये है कि पहले जो आज महाद्वीप आप लोग देख रहे हैं ना, यहाँ आप देखिए ये एशिया महाद्वीप हो गया, ये ऑस्ट्रेलिया हो गया नीचे, ये आप देखेंगे यूरोप हो गया, ये आप देखेंगे अफ्रीका महाद्वीप हो गया, ये आप देखेंगे दक्षिण अमेरिका हो गया, ये आपका उत्तरी अमेरिका हो गया, यहाँ आप लोग आएंगे तो अंटार्कटिका हो गया। इन सब की उत्पत्ति कैसे हुई है? कई विद्वानों ने ये कहा है कि ये पहले एक हुआ करते थे, जुड़े थे एक तरह से, और जिन्हें आप लोग देखिए एक बड़े महाद्वीप के रूप में जानते थे। और उस बड़े महाद्वीप का नाम क्या था? पेंजिया के नाम से जानते थे। यहाँ आप लोगों के पास स्क्रीन पर एक दिखाई दे रहा हो, एक तरह से आप देखिए ये पेंजिया हुआ करता था। पहले सभी महाद्वीप एक हुआ करते थे, ये स्थलखंड एक हुआ करते थे, और इसके चारों तरफ जो पानी है इसे आप लोग एक बड़े महासागर के रूप में जानते थे और इसका नाम पैंथालासा नाम दिया गया। खैर छोड़िए, आप लोग एक आप लोगों को उदाहरण देता हूं। देखिए एक तरह से आप लोग समझिए, ये है एक बॉल, ठीक है, और यहाँ आप लोग देखेंगे तो एक आप देखिए कि ये क्या है, ये आप सोच लीजिए कि छोटा यानी कि बड़े महाद्वीप है बड़ा, सभी को मिलाकर एशिया हो यूरोप हो सभी एक हुआ करते थे पहले, उनका कोई नाम नहीं, सीधा सा नाम था, क्या नाम था? पेंजिया महाद्वीप। और इसके चारों तरफ जो पानी भरा हुआ था इसे आप देखेंगे क्या नाम दिया गया? पैंथालासा। और इन्हीं से आप देखिए आज जो महासागर आप लोग देख रहे हैं ना, इनकी उत्पत्ति हुई है।
और इसी पेंजिया महाद्वीप से आज के जो महाद्वीप आप लोग देख रहे हैं ना, एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, ये सभी इसी से निकले हुए हैं। तो इसी के बारे में हमें जानना है, आज बात करनी है, ठीक है। तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ आप लोग देख लीजिए, सबसे कहा पहले कहा जा रहा है कि 225 मिलियन पहले अगर आप लोग जाएं, कब 225 मिलियन अगर पूर्व आप लोग जाएं तो इस तरह से आप देखिए था ये, ये पैनक्रियाज था और इस तरह से, ठीक है। और फिर आप 150 मिलियन वर्ष पहले देखें, साल पहले देखें तो इस तरह से आप देखिए थोड़ा और खिसका, इस तरह से फैला। फिर आप देखेंगे अगर 100 मिलियन वर्ष पूर्व अगर आप लोग महाद्वीप और महासागर देखें तो इस तरह से फैला हुआ था। देखिए ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका, ये यूरोप, एशिया और ये आप देखेंगे अफ्रीका, इंडिया अलग ही है देखिए, और अंटार अंटार्कटिका, ये ऑस्ट्रेलिया आप लोगों को देखने को मिलेगी। और ये वर्तमान में आप देखेंगे इस तरह से फैला है, यहाँ नॉर्थ अमेरिका, ये साउथ अमेरिका और यूरोप, एशिया, ये इंडिया है, अफ्रीका है और ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका वर्तमान स्वरूप है इसका। और इसके बीच जो आप देखिए पानी, जब आप देखिए रास्ता मिलेगा तो वहाँ पानी भी तो भर जाएगा, तो वही महासागर बन चुके हैं और अलग-अलग नाम दिया गया है। तो इन्हीं के बारे में हमें एक सामान्य जानकारी देखनी है। देखिए कहते हैं कि पहले भारत इस तरह का हुआ करता था, फिर इस तरह का, फिर इस तरह का, फिर इस तरह का, और वर्तमान में आप देखेंगे इस तरह का आ चुका है। और विद्वान तो कहते हैं कि आप देखिए यहाँ आप लोग देखेंगे कि अगर साउथ अमेरिका को और अफ्रीका महाद्वीप को अगर आप लोग मिलाएं तो देखिए इस कोने को आप लोग देखिए यहाँ आप लोग फिट बैठेगा, यानी कि ऐसा माना जाता है कि पहले ये चिपके हुए होंगे और ये दूर है, खिसक गया है। एक आप लोग मोबाइल में गेम खेलते हैं, पजल्स होता है, और उसमें आप लोगों को देखते होंगे आप लोग कि उन्हें लगाना होता है, सही स्थान पर लगाना होता है। अगर इसे आप लोग लगाएंगे सही स्थान पर तो बिल्कुल चिपक जाएगा ये। कौन सा? दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका। तो इसी तरह से आप देखिए अपने अपने तथ्य सभी ने दिए हैं और इसी को विस्थापन, महाद्वीपीय विस्थापन कह देते हैं। तो महाद्वीपीय विस्थापन के संकेत इंग्लैंड के फ्रांसीसी बेकन के लेखों में मिलते हैं और उन्होंने पहली बार सन 1620 में अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के अटलांटिक तटों की समरूपता की ओर ध्यान आकर्षित किया था। कब? 1620 में। सबसे पहले आप देखिए इन्हीं दो तटों को देखकर ऐसा माना गया, ऐसा अंदाजा लगाया गया कि ये दोनों चिपके हुए होंगे, एक हुए होंगे, इनमें दोनों में समरूपता दिखाई दे रही है, समान दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि सोलह सौ अड़सठ में, यहाँ याद रखिए छह होगा, और सोलह सौ अड़सठ में फ्रांस के फ्रैंकोइस प्लेसेट के ने अनुमान लगाया कि अमेरिका का निर्माण अनेक द्वीपों के आपस में मिलने से हुआ है। और उन्नीस सौ छप्पन में जर्मनी के थियोडोर लिलिएंथल ने बताया कि अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के तट एक दूसरे के पूरक है, जिसकी अभी बात की है ना इन दोनों की, तो इन दोनों के तट एक दूसरे के पूरक है। और यदि इन दोनों महाद्वीपों को एक दूसरे के निकट लाया जाए, इस तरह से आप देखिए ये साउथ अमेरिका हो गया, ये अफ्रीका हो गया, इन दोनों को पास लाया जाए तो उनके तट एक दूसरे से पूर्णतः सट जाएंगे, यानी कि चिपक जाएंगे। और उन्होंने विचार व्यक्त किया कि ये दोनों महाद्वीप एक दूसरे से जुड़े हुए थे। पहले के समय में ये दोनों महाद्वीप एक दूसरे से जुड़े हुए थे। कौन-कौन से? दक्षिण अमेरिका और साउथ अफ्रीका, अफ्रीका महाद्वीप, ठीक है। और फ्रांस के विद्वान एंटोनियो स्नाइडर, इन्होंने अठारह सौ अंठावन में पहली बार मानचित्र की सहायता से महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। ये नाम भी याद रखिए, डेट भी याद रखिएगा। कई बार आप देखिए प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन इस तरह के पूछ लेते हैं और मुख्य परीक्षा में भी लिखने के लिए आ जाता है। और उन्होंने अपनी पुस्तक creation and its mysteries revealed में बताया कि विस्थापित होने से पहले महाद्वीप इकट्ठे ही थे, सभी महाद्वीप इकट्ठे थे। और इनका मानचित्र उन्होंने अपनी रचना यानी कि कार्बोनिफेरस जियोग्राफी में प्रस्तुत किया। उन्होंने अपनी रचना में इसे बताया और उन्होंने अपनी कल्पना के समर्थन में उत्तर अमेरिका, यूरोप के जीवाश्म का अध्ययन प्रस्तुत किया। और जीवाश्मों का अध्ययन आप सभी जानते हैं, कार्बन डेटिंग की से उसकी तिथि पता की जाती है कि कितना साल पुराना है। तो ऐसा देखा गया है कि उत्तरी अमेरिका और यूरोप में जो आप देखिए कि जीवाश्म मिल रहे हैं, दोनों समान दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसा कहा जा रहा है कि ये दोनों पहले एक हुआ करते होंगे। अब उदाहरण के लिए आप लोग ले लीजिए, मान लीजिए कि अगर आज के समय में आप देखिए कोई हवाई यात्रा ना हो, कोई जल यात्रा ना होती हो, और आप सोचिए अगर आप लोगों को अमेरिका में या किसी और महाद्वीप में भारतीय लोग दिखाई देते हैं, भारतीयों जैसे दिखाई देते हैं, हमारी पीढ़ी लगता है कि आप लोग ये पहले भारतीय रहे होंगे, तो आप ये तो सोचते हैं कि कभी हमारे पूर्वज साथ में आप लोग देखिए कि जब बंटवारा हुआ होगा महाद्वीप का तो वहां विस्थापित हो गए होंगे। अब मान लीजिए कि देखिए एक गांव है, सीधा सा आप लोग उदाहरण के लिए समझिए, ठीक है, ज़्यादा आप लोगों को ध्यान नहीं, नहीं देना है। मान लीजिए कि एक गांव है पूरा, यहाँ आप देखिए बहुत सारे लोग रह रहे हैं, बहुत सारे लोग एक तरह से अपनी जाति के समझ लीजिए, अपने धर्म के समझ लीजिए, कुछ भी समझ लीजिए, समझने के लिए बोल रहा हूँ।
और मान लीजिए कि एक किसी कारण से एक गांव यहाँ खिसक जाता है, यहाँ आ जाता है, और एक गांव यहाँ आ जाता है। कभी अगर आप लोग देखिए, आप लोग इस गांव की यात्रा करते हैं या ये इस गांव की यात्रा करते हैं लोग, अगर आप लोगों में समानता दिखाई देती है तो आपके मन में ये सवाल तो आएगा कि पहले ऐसा तो नहीं है कि हम लोग एक हुआ करते होंगे, ये हमारे ही पूर्वज है या हमारे ही समाज के, हमारे ही धर्म के हैं। तो यही देखा गया एक तरह से, ठीक है। जीवाश्म मिले, समानताएं मिली, तो ऐसा लगा कि पहले ये हमारा ही हिस्सा था। और महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत के रूप में अमेरिका के भूवैज्ञानिक एफ बी टेलर ने 1908 में प्रस्तुत किया और जिसका प्रकाशन 1910 में हुआ। और टेलर ने विचार व्यक्त किया कि स्थल भागों का क्षैतिज दिशा में स्थानांतरण हुआ है, यानी कि एक दूसरे से दूर गए हैं। और इनका मुख्य उद्देश्य टर्सरी युग के बलित पर्वतों का भौगोलिक क्या भौगोलिक अध्ययन करना था। और टेलर महोदय ने बताया कि रॉकीज और एंडीज पर्वतों का विस्तार उत्तर दक्षिण दिशा में है, जबकि आल्प्स और हिमालय का विस्तार पूर्व पश्चिम दिशा में आपको देखने को मिलेगा। अगर आप लोग देखना चाहें ना ये पर्वत, तो आप देखिए, ये मान लीजिए आप लोग कि यहाँ आप लोगों को उत्तरी अमेरिका में क्या देखने को मिलेगा, रॉकी पर्वत देखने को मिलेगा, इस तरह से फैला हुआ है, ठीक है। और आप देखेंगे कि अगर एंडीज पर्वत देखें तो यहाँ फैला हुआ है दक्षिणी अमेरिका में, और अपलेशियन आप लोगों को यहीं देखने को मिल जाएगा, और स्कैंडिनेवियाई आप लोगों को यहाँ देखने को मिल जाएगा, और एटलस आप लोगों को यहाँ अफ्रीका महाद्वीप में देखने को मिल जाएगा, यहाँ आप लोग देखिए, ठीक है। और अगर देखिए यहाँ देखने को मिल जाएगा, और आल्प्स पर्वत आप लोगों को यहाँ यूरोप में देखने को मिल जाएगा। यूरोप यूराल पर्वत ये आप देखिए एशिया और यूरोप के बीच देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देखिए हिमालय देखने को मिल जाएगा, भारत नेपाल में फैला हुआ है इस तरह से। और ग्रेट डिवाइडिंग ये आप लोगों को यहाँ देखने को मिल जाएगा ऑस्ट्रेलिया के नीचे। तो इन्हीं की बात की जा रही है, ठीक है। ये बलित पर्वत हैं। और ये आप देखेंगे रॉकीज और एंडीज पर्वतों का विस्तार उत्तर दक्षिण दिशा में है, और जबकि आल्प्स और हिमालय का विस्तार पूर्व पश्चिम दिशा में है। इन संदर्भ में उन्होंने महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत प्रस्तुत किया। और टेलर ने बताया कि महाद्वीपों का प्रभाव प्रमुख विषुवत रेखा की ओर हुआ है, और जिन क्षेत्रों में कोमल अवसाद का निक्षेप था वहां पर पर्वतों का निर्माण हो गया। और उन्होंने महाद्वीप प्रवाह का मुख्य कारण ज्वारीय शक्ति बताया। जो ज्वारीय शक्ति आती है ना, उन्हीं के कारण बताया कि उन्हीं के कारण आप देखिए कि ये महाद्वीप खिसक गए ज्वारीय शक्ति के कारण। एक बात और आपको बता देता हूँ, अगर आप लोगों को और विस्तार से पढ़ना है तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िए अगर आपका बेस कमज़ोर है, ठीक है। 2 से 3 बार NCERT जरूर पढ़िए अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं तो।
अब आप लोगों के मन में ये सवाल आता है कि जो विस्थापन हुआ है उसे विस्थापन पैदा करने वाली शक्तियां कौन-कौन सी रही हैं, फोर्स कौन-कौन से रहे हैं। अब आप देखिए कोई वस्तु है तो बिना बल लगे, बिना फोर्स लगे वो खिसकेगी तो नहीं, तो उन्हीं की बात हो रही है कि कौन-कौन सी शक्तियां थी, कौन-कौन से बल थे। वैगनर ने महाद्वीपों के परिवर्तन वर्तमान स्थिति पेंजिया के विभिन्न भागों के विस्थापन के कारण बताए और इस विस्थापन के लिए उन्होंने निम्नलिखित दो शक्तियों का उल्लेख भी किया है। अब आप लोग कहेंगे कि ये इनके बारे में बता दीजिए, किन के बारे में, वैगनर साहब के बारे में। तो आपको बता दूं ये जर्मन वैज्ञानिक थे, वायु वैज्ञानिक थे, ये याद रखिएगा। ये वायु की एक तरह से आप देखिए कि जलवायु परिवर्तन का एक तरह से खोज कर रहे थे, उसी का की देख रेख कर रहे थे। तब इन्हें लगा आप देखिए कि जलवायु भी एक समान मिली कई महाद्वीपों में, तो वहाँ भी इनका और आप देखिए जिज्ञासा बढ़ी और इन्होंने आगे बढ़ाई। और इन्हीं ने कहा था कि सभी महाद्वीपों एक बड़े भूखंड में जुड़े हुए थे और इसके यह भूखंड एक बड़े महासागर से घिरा हुआ था और जो बड़ा महाद्वीप था ना उसे पेंजिया नाम दिया और बड़े महासागर को पैंथालासा नाम दे दिया था। इन्होंने कहा कि अवकल गुरुत्वाकर्षण बल और प्लवनशीलता का बल। वेगनर की यह मान्यता थी कि महाद्वीप कम घनत्व वाले सियाल के बने हुए हैं और वे अधिक घनत्व वाले सीमा पर स्वतंत्र रूप से तैर रहे हैं। इनके ऊपर गुरुत्वाकर्षण और प्लवनशीलता के बल अपना प्रभाव डालते हैं। इन्होंने सीधा सा मतलब ये कहा, क्या कहा इन्होंने, देखिए कहने का मतलब ये है, इन्होंने कहा है कि ऊपर वाला ये ये जो आप देख रहे हैं ना, जो महाद्वीप है ऊपर, ठीक है, आप देखिए कि महाद्वीप कम घनत्व वाले बने हुए हैं और जिन्हें आप लोग सियाल के बने हुए हैं, कम घनत्व के बने हुए हैं, और नीचे आप देखेंगे जो है उसे इन्होंने नाम दिया अधिक घनत्व है, इसे सीमा नाम दिया। और आप सभी जानते हैं कि कम घनत्व वाले अगर कोई पदार्थ है, कोई भी कोई भी वस्तु है, तो वो अधिक घनत्व वाले पदार्थ में डूबता नहीं है, वो तैरता रहता है। तो इसी पर तैर रहे हैं सियाल, किस पर? सियाल सीमा पर तैर रहे हैं, ठीक है। और जिसके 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 अधीन महाद्वीपीय भूमध्य रेखा की ओर विस्थापित होते हैं और यह विस्थापन तैरते हुए स्थल भाग के गुरुत्व केंद्र और उसकी प्लवनशीलता केंद्र के संबंधों पर आधारित है। और आप देखिए कि अगर ऊपर का जो महाद्वीपों का अगर आप देखिए घनत्व अधिक होता और नीचे आप देखिए कम घनत्व वाले होते तो वो आसानी से डूब जाते। प्रायः ये दोनों बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं, परंतु पृथ्वी संपूर्ण गोलाकार ना होकर अंडाकार रूप में है, इसलिए ये बल प्रत्यक्ष रूप से विपरीत दिशा में नहीं होते। और यदि प्लवनशीलता बिंदु गुरुत्व केंद्र के नीचे होता तो गति भूमध्य रेखा की ओर होती।
फिर इन्होंने दूसरा कारण बताया ज्वारीय बल। तो वेगनर के अनुसार महाद्वीपों के विस्थापन के लिए दूसरा कारण बल है ज्वारीय बल। और सूर्य और चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण पृथ्वी पर ज्वारीय बल उत्पन्न हो जाता है। और वेगनर की मान्यता है कि जब चंद्रमा की घूर्णन गति तीव्र रहेगी तो उस समय यह बल भी अधिक प्रबल रहा होगा। और पृथ्वी आप सभी जानते हैं कि पश्चिम से पूर्व की दिशा में घूमती है और ज्वारीय शक्ति पृथ्वी के घूर्णन को रोकने का काम करती है और फलस्वरूप महाद्वीप, महाद्वीपीय भाग घूर्णन में पृथ्वी का साथ नहीं दे पाते थे और पीछे रह जाते हैं और इस प्रकार स्थल भाग पश्चिम की ओर विस्थापित होने लगा। और कहते हैं कि जो आज आप लोग, आप लोग अफ्रीका महाद्वीप देख रहे हैं ना, ये आप देखिए इसी कारण से साउथ अमेरिका अफ्रीका से इसी कारण से आप देखिए दूर गया ज्वारीय तरंगों के कारण। ठीक है, तो ये भी इन्होंने कहा। यहाँ भी आप देखिए एक चित्र दिखाई दे रहा है, ये पेंजिया है, इसका विखंडन इस तरह से होता है। ठीक है, फिर आप देखिए कैलेडोनियन पर्वत देखने को मिलेगा, हर्सिनियन पर्वत। फिर आप देखिए पेंजिया टू, एक हाँ विखंडन होता है और वर्तमान स्थिति इस तरह से आती है। ठीक है, तो ये डेट बताई गई 700 मिलियन वर्ष पूर्व, ये आप देखिए 600 मिलियन, 500 मिलियन, 400 मिलियन, 300, 100 और 100 और 0। ठीक है, आज की स्थिति, वर्तमान की स्थिति। ये महाद्वीपों के विस्थापन का इतिहास बताया जा रहा है कि इस समय ऐसे रहे होंगे, इस समय ऐसे रहे होंगे। और महा वेगनर की अगर महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत को अगर आप लोग देखें तो महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत का प्रतिपादन एफ बी टेलर और ए वेगनर दोनों ने दिया था। अल्फ्रेड वेगनर ने इसको व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत किया और इस कारण यह सिद्धांत उन्हीं के नाम से जाना जाता है। आज आप लोग वेगनर का महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत जानते हैं ना इस नाम से, तो इसी कारण से जानते हैं क्योंकि आप देखिए इन दोनों ने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया, लेकिन आगे चलकर आप देखिए व्यवस्थित ढंग से और अच्छी तरीके से वेगनर ने इसको प्रस्तुत किया, इसीलिए इन्हीं के नाम पर पड़ गया। अल्फ्रेड वेगनर जर्मनी के जलवायु और भूगर्भ शास्त्री थे और इन्होंने जंतु वैज्ञानिक, वनस्पति शास्त्रियों और भूगर्भ वैज्ञानिक के बाह्य आधारों का अध्ययन किया और उसके बाद जलवायु की भिन्नता के आधार पर इस सिद्धांत का प्रतिपादन सन 1912 में किया था और 1915 और 1920 में इसकी विवेचना की गई और द्वितीय विश्व युद्ध के कारण काफी समय तक यह महत्वपूर्ण सिद्धांत विद्वानों की दृष्टि से ओझल रहा, उनकी दृष्टि से दूर रहा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि 1914 से लेकर 18 तक द्वितीय विश्व युद्ध चला था। क्या द्वितीय विश्व युद्ध चला था? तो ये डेट जरूर याद रखिएगा, उन्नीस सौ बारह में प्रतिपादन किया था, 1920 में इसकी विवेचना की गई थी। और महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत का प्रमुख आधार जलवायु भिन्नता, और वेगनर ने स्पष्ट किया कि अंटार्कटिका महाद्वीप में कोयले का पाया जाना यह प्रमाणित करता है कि ये कभी यहाँ पर उष्णार्ध प्रकार की जलवायु थी।
और सघन वनस्पतियों का आवरण था। वनस्पतियों का आवरण कोयले के रूप में परिवर्तित हो गया और वर्तमान समय में यहाँ हिमावरण, भारत में हिमावरण के चिन्ह हिमानी गो-, गोलाश्म के रूप में पाए जाते हैं। और इससे स्पष्ट होता है कि भारत, भारत प्रायद्वीप भी की जलवायु कभी ठंडी थी और वर्तमान समय में उष्ण प्रवाह प्रकार की है। और दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका में भी हिमानी के चिन्ह मिलते हैं और वर्तमान समय में यहाँ की जलवायु गर्म है तथा उष्ण है। इन दोनों तथ्यों के आधार पर स्पष्ट होता है कि ये कभी जुड़े हुए थे। इनका कहने का मतलब ये है कि जो अंटार्कटिका आप लोग देख रहे हैं ना, यहाँ इस भाग को, यहाँ कोयले के कुछ आप देखिए एक समान कोयले के अवशेष भी मिले हैं। और आप देखिए यहाँ जलवायु क्या है, वनस्पतियाँ नहीं है। यहाँ आप देखते हैं बर्फ़ जमी रहती है और बर्फ़ जमी रहेगी तो आप देखिए कि यहाँ वनस्पतियाँ ना रही होंगी, जीव जंतु ना रहे होंगे, तो कोयला कहाँ से बनेगा। तो इनका ऐसा मान लिया गया कि पहले एक जुड़े हुए थे और इसीलिए आज भले यहाँ क्या बर्फ़ जमी हो, पहले यहाँ वनस्पति हुआ करते होंगे और जीव जंतु हुआ करे होंगे, ठीक है। और आप देखिए इसकी जलवायु देख लीजिए, यहाँ जलवायु देख लीजिए, यहाँ जलवायु देख लीजिए, यहाँ जलवायु देख लीजिए, इनके भी एक समान मिल रहे हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि आप देखिए कि पहले ये भी जुड़े हुए होंगे। और आप देखते हैं कि उत्तरी ध्रुव देखिए, दक्षिणी ध्रुव, यहाँ ठंड बर्फ जमी रहती है। तो आप देखिए ऐसा कहा जा रहा है कि पहले ये जुड़े हुए होंगे तो इन्हीं में बंटवारा हुआ, इसलिए हिमानी देखने को मिल रही है ये। और ये आप देखेंगे यदि स्थल भाग अपने स्थान पर स्थिर रहे होंगे तो जलवायु कटिबंधन का स्थानांतरण हुआ होगा। ये वैगनर साहब ने ये कहा कि अगर आप सोचिए कि स्थल मंडल, स्थल भाग हैं जो आपके, जैसे मान लीजिए जो आप, आपके अलग-अलग महाद्वीप हैं, चाहे आप देखिए कि एशिया महाद्वीप हो, चाहे अफ्रीका महाद्वीप हो, चाहे आप देखिए उत्तरी अमेरिका हो, दक्षिणी अमेरिका हो या बाकी कोई भी हो, अगर ये अपने स्थान पर हमेशा से इसी तरह से स्थायी थे, स्थिर थे, तो जलवायु कटिबंधों में स्थानांतरण हुआ होगा, जलवायु कटिबंध खिसके होंगे, ऊपर नीचे हुए होंगे और फलस्वरूप कभी गर्मी, कभी शीत, कभी उष्ण और कभी उष्णार्ध प्रकार की जलवायु का विस्तार रहा होगा। परंतु जलवायु, ये जरूर याद रखिएगा, परंतु परंतु जलवायु कटिबंधों का स्थानांतरण का कोई ठोस प्रमाण नहीं प्राप्त होता है और इसलिए ऐसा मान लिया गया कि पहले यही एक हुआ करते होंगे, यही खिसके हैं, ये स्थायी नहीं थे। स्थल मंडल जो आप लोग देख रहे हैं ना, ये स्थायी अपनी ये जगह एक जगह नहीं थे, ये इनमें स्थानांतरण हुआ है, विस्थापन हुआ है इनका, ठीक है। और दूसरा भी इसमें एक और आधार देते हैं इसमें, यदि जलवायु कटिबंध स्थिर थे तो स्थल भाग अपने स्थान से स्थानांतरित हुए होंगे और स्थल खंडों के स्थानांतरण के अनेक प्रमाण उपलब्ध हैं। जलवायु कटिबंधन के देखिए स्थानांतरण के कोई ठोस प्रमाण नहीं प्राप्त हुए हैं, लेकिन आप देखेंगे स्थल खंडों के स्थानांतरण के अनेक प्रमाण उपलब्ध हुए हैं और इससे भी यह सिद्ध होता है कि पहले स्थल मंडल एक हुआ होंगे, एक साथ जुड़े हुए होंगे, फिर इनका विस्थापन अलग-अलग हुए हैं आगे चलकर।
और वेगनर जलवायु कटिबंध के प्रवाह के स्थान पर स्थल भागों के प्रवाह को मानकर अपने सिद्धांत का प्रतिपादन किया और इसी आधार पर महाद्वीप, पर्वत और समुद्र, द्वीप, चाप आदि की उत्पत्ति की समस्या और समाधान प्रस्तुत किया। ये आप देखिए जलवायु वैज्ञानिक थे तो इन्हें तो अपने जलवायु वैज्ञानिक की तरह से काम कर रहे थे। आगे या देखिए इन्होंने एक खोज की। सिद्धांत का मुख्य स्वरूप आप लोग देखें तो वेगनर लंबे समुद्रों की यात्रा से एकत्रित किए गए प्रमाणों और पूर्व जलवायु शास्त्रों, पूर्व भूशास्त्रों और अनेक अन्य अनेक विज्ञानों के विज्ञानों के प्रमाणों के आधार पर मान लिया गया कि कार, कार्बोनिफेरस युग में सभी स्थल भाग एक स्थल पिंड के रूप में थे और इस स्थल पिंड को इन्होंने पेंजिया की संज्ञा दी। अब आप देखिए कि आप लोग कह दें कि ऐसा नहीं ऐसा था, कोई आधार तो होना चाहिए आपके पास, स्पष्ट कुछ तथ्य तो होने चाहिए, साक्ष्य तो होने चाहिए। तो इन्होंने जब ये कहा कि पहले एक हुआ करते थे स्थल भाग और इनका विस्थापन हुआ है, तो इन्हें भी लगता था कि कोई इनकी बात नहीं मानेगा। तो इन्होंने आप देखिए दुनिया भर की यात्रा की और कुछ साक्ष्य इकट्ठे किए और उसे सबके सामने रखा। अगर आपके पास साक्ष्य रहेंगे, आपके पास कोई आधार रहेगा तो लोग आपकी बात मानेंगे, वरना बोल देंगे कि ये झूठ बोल रहा है। तो इन्होंने किया और इन्होंने इन सभी स्थल पिंड जो थे इन्हें एक माना और इसे पेंजिया नाम दिया। और पेंजिया चारों ओर से विशाल जलराशि से घिरी हुई थी और जिसे पेंथालासा नाम दिया। क्या दिया? पेंथालासा नाम दिया। पहले जो सब एक महाद्वीप था उसे इन्होंने पेंजिया नाम दे दिया गया और जो चारों तरफ पानी था उसे इन्होंने क्या दे दिया? पेंथालासा नाम दे दिया गया। ठीक है। और ये बाद में पर्वतों के ये पेंजिया छोटे छोटे आंतरिक समुद्रों का विस्तार था और ये बाद में पर्वतों के निर्माण के लिए आदर्श स्थिति उत्पन्न किए और उन्होंने पेंजिया के दो भाग बताए। एक आप देखेंगे लॉरेसिया, लारेसिया या गोंडवाना लैंड। एक है आपका लारेसिया, दूसरा है गोंडवाना लैंड। सीधा सा यहां भी उदाहरण दे देता हूं आप लोगों को। ये तो कह दिया, क्या कह दिया कि ये कह दिया इन्होंने कि आप देखिए कि क्या इस यहाँ देखिए कि ये आपका पूरे सभी महाद्वीप एक होकर एक थे जिन्हें पेंजिया नाम दे दिया। और जो चारों तरफ जल राशि भरी हुई है ना, पानी है ना, इसे इन्होंने पेंथालासा नाम दिया, पेंजिया और पेंथालासा। अब इन्होंने कहा कि इसमें भी बंटवारा हुआ, किसमें? इसमें जो बड़ा महाद्वीप है ना पेंजिया, इसमें भी बंटवारा हुआ। इसे ऊपर वाले हिस्से को इन्होंने क्या क्या दिया? लॉरेंसिया कहा। क्या कहा? लॉरेंसिया किया। और नीचे वाले भाग को इन्होंने क्या किया, कह दिया, इसे कह दिया गोंडवाना लैंड कह दिया इन्होंने। ठीक है, तो उसी की बात हो रही है। और लॉरेशिया के अगर आप लोग देखें तो इन्होंने कहा कि लॉरेशिया में लॉरेशिया में के अंतर्गत उत्तरी अमेरिका भाग बता दिया, यूरोप बता दिया, एशिया बता दिया, और गोंडवाना लैंड के भाग के अंतर्गत कौन कौन से हैं? दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, मेडागास्कर, प्रायद्वीपीय भारत, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका। यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो पेंजिया का दो भागों में विभाजित हुआ तो लॉरेंसिया और गोंडवाना में विभाजित किया, और जो आज आप लोग उत्तरी अमेरिका देख रहे हैं, यूरोप देख रहे हैं, एशिया देख रहे हैं, ये सभी लॉरेंसिया के भाग हैं। और दूसरा हिस्सा इसका बटा था गोंडवाना लैंड में। इसके भाग आज के जो दक्षिण अमेरिका है, अफ्रीका है, मेडागास्कर है, प्रायद्वीपीय भारत है और ऑस्ट्रेलिया है, अंटार्क अंटार्कटिका, ये सभी गोंडवाना गोंडवाना लैंड के हिस्सा है। ठीक है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। अब एक तरह से आप देखिए कि एक प्लेट ले लीजिए, उसमें थाली, उसमें आप एक गेंद रख दीजिए, उसके चारों तरफ पानी भर जाएगा और कह देंगे गेंद में बंटवारा हो गया, गेंद का ऊपरी हिस्सा लॉरेंसिया कहलाया, निचला हिस्सा गोंडवाना लैंड कहलाया। उसके आप देखिए और हिस्से हुए ऊपर वाली गेंद के, तो आप देखेंगे इसमें से आप देखेंगे कि ये छोटे छोटे महाद्वीप, चाहे आप देखिए उत्तरी अमेरिका हो या आप देखिए यूरोप हो, एशिया निकले, और जो निचले वाला हिस्सा था गेंद का, इसका भी बंटवारा हो गया, इसका भी विभाजित हुआ, इसे दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, मेडागास्कर, प्रायद्वीपीय भारत, भारत, ऑस्ट्रेलिया, अंटारी अंटार्कटिका नाम दे दिया। ठीक है, और जो आप देखिए कि जब ये दो भागों में बटा, क्या बटा, दो भागों में बटा आपका लॉरें क्या पेंजिया महाद्वीप, तो बीच में आप देखेंगे पानी है। जब गेंद बटेगी, गेंद ऊपर जाएगी, नीचे एक तरह से काट लीजिए आप लोग उदाहरण के लिए, तो बीच में जो हिस्सा रहेगा उसमें चारों तरफ जो पानी भरा हुआ है थाली में, वो पानी भी तो भर जाएगा। तो टेथिस सागर से नाम दिया। पेंजिया के ऊपर और नीचे जब खिसका तो बीच में एक रास्ता हो गया, और जो चारों तरफ पानी भरा हुआ था, जिसे आप लोगों ने पैंथालासा नाम दिया था महासागर को, उसका पानी यहाँ बीच में भर गया। इसे इन्होंने टेथिस सागर कह दिया। क्या कह दिया? टेथिस सागर कह दिया। या आप देख लीजिए इस तरह से इन्होंने बताया, ये पानी भरा हुआ है, ठीक है, ये महाद्वीप है, इस तरह से बंटवारा हो रहा है इनका। यहाँ आप जाएंगे तो और खिसके और दिखाई दिए इस तरह से, ठीक है, और नीचे आप लोग जाइएगा तो इस तरह से आप लोग देखने को मिलेंगे। वैगनर के अनुसार महाद्वीपों के विस्थापन और महासागरीय महासागरों का उद्भव इस तरह से हुआ। मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा, और एक बार नहीं समझ में आया तो फिर से बता देता हूँ। क्या कर देता हूँ, फिर से बता देता हूँ, यही बता देता हूँ, ठीक है। अब आप लोग सुनिएगा, ठीक है, क्या सुनिएगा कि इन्होंने क्या कहा।
जो वैगनर साहब हैं और ये जर्मन वैज्ञानिक हैं अल्फ्रेड वैगनर, इन्होंने कहा कि सभी जो महाद्वीप आप लोग आज के समय में देख ही रहे हैं, चाहे आपका एशिया हो, यूरोप हो, अफ्रीका हो या दक्षिण अमेरिका हो, उत्तरी अमेरिका हो, अटलांटिका हो, अंटार्कटिका हो, ठीक है, ये सभी एक हुआ करते थे, सभी स्थलमंडल एक हुआ करते थे। और इसे आप लोग इस तरह से देख सकते हैं, इस तरह से ये नाम दे दीजिए, इस तरह से था, ठीक है। और इसे नाम दे दिया इन्होंने, क्या क्या नाम दिया इन्हें, पेंजिया। और इन्होंने कहा कि इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ, इसके चारों तरफ पानी भरा हुआ था। क्या? पानी भरा हुआ था, बड़ा महासागर था। और इसे इन्होंने नाम दे दिया पैंथालासा। क्या नाम दिया? पैंथालासा, ठीक है। आगे इन्होंने कहा कि आगे इसमें आप देखिए जो पेंजिया महाद्वीप है इसमें विस्थापन हुआ, यानी कि ये दो भागों में खिसकना शुरू हुआ, ये ऊपर और ये आप देखेंगे ये नीचे। और इसमें आप देखिए बीच में एक दरार, एक स्थान खाली हुआ और ये बड़ा महासागर है ना जो पानी भरा हुआ था, ये हिस्सा इसमें चला गया, तो इसे इन्होंने टेथिस सागर नाम दे दिया। और जो ऊपर वाला हिस्सा है इन्होंने लॉरेशिया नाम दे दिया। किसका? पेंजिया का ऊपर वाला हिस्सा है जिसको, इसे इन्होंने लॉरेशिया नाम दे दिया। और नीचे वाले भाग को इन्होंने क्या, गोंडवाना लैंड दे दिया। और इस लारेशिया या लॉरेशिया का भी विभाजित होता है, ये भी विस्थापित होता है इसमें से। तो इसके अंतर्गत आज के समय जो आप लोग उत्तरी अमेरिका देख रहे हैं, यूरोप देख रहे हैं या एशिया देख रहे हैं आप लोग, ये सभी किसके भाग हैं, किसके हिस्सा हैं, लॉरेशिया के हैं। और जो आज के समय में दक्षिण अमेरिका देख रहे हैं, अफ्रीका देख रहे हैं, मेडागास्कर देख रहे हैं, प्रायद्वीप देख रहे हैं, प्रायद्वीप भारत, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका, ये सभी किसके हिस्से हैं, गोंडवाना लैंड के, जो नीचे वाला हिस्सा था ना, इसी के हिस्से हैं। और इनके जब खिसके तो आप देखिए बीच में पानी भर गया, जहां स्थान रहेगा वहां पानी भर जाएगा। तो इनसे आज के महासागरों की उत्पत्ति हुई, ये इन्होंने कहा है सीधा सा। वैगनर ने, आगे चलते हैं हम लोग, वैगनर ने पृथ्वी की आंतरिक संरचना तीन परतों में मानी है, और ऊपरी परत जो सियाल की बनी हुई है, नीचे की परत जो सीमा से निर्मित है, और उसके नीचे की परत जो नाइफे की बनी हुई है। पृथ्वी की इन्होंने पृथ्वी की आंतरिक संरचना में हम लोगों ने ये सब पढ़ा हुआ है, तो ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। तो इन्होंने ये कहा, देखिए इन्होंने ये कहा, इन्होंने कहा कि ऊपर की जो परत है, ये ऊपर की जिसे आप लोग महाद्वीप कह देते हैं, ये किसकी बनी हुई है, सियाल की बनी हुई है। और नीचे की परत है जो, अरे कहाँ खिसक रहे हो, नीचे की परत है, इसे ये काहे की बनी हुई है, सीमा से निर्मित है। और ये नीचे आप लोग देखेंगे बिल्कुल नीचे ये नीफे की बनी हुई है। और ऊपर का जो परत है जिसे इन्होंने सियाल कहा है, इन्होंने कहा है इसका कम घनत्व की है, ये क्या है, कम घनत्व है इसका। और नीचे वाले का इन्होंने अधिक घनत्व बताया, किसका, सीमा का। तो इन्होंने कहा है कि ऊपर की जो सियाल है ये सीमा पर तैर रही है, कम घनत्व की है ना सियाल, तो अधिक घनत्व वाली सीमा पर तैर रही है, ठीक है। और महाद्वीपों का ठोस भाग सियाल और महासागरों की तली सीमा अथवा साइमा की से निर्मित है और सियाल जो पृथ्वी की बाह्य खोल है वह सीमा पर तैर रहा है। और इनका विचार है विचार है कि कार्बो कार्बो कार्बोनिफेरस युग में दक्षिणी ध्रुव अफ्रीका में वर्तमान में डरबन के पास था और पेंजिया के मध्य था और उत्तरी दक्षिणी ध्रुव की स्थितियों में काफी परिवर्तन आने से वर्तमान स्थिति सामने आई है। और वैगनर ने स्पष्ट किया कि कार्बोनिफेरस युग में गुरुत्व और प्लवनशीलता बल के कारण पेंजिया का दो भागों में लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड में विभाजन हुआ, जो सबसे बड़ा महाद्वीप था, एक महाद्वीप था, ठीक है। और दोनों के बीच टेथिस सागर का टेथिस सागर का उद्भव हुआ, जो महासागर था ना बड़ा, जिसे आप लोग पैंथालासा के नाम से जानते हैं, उसका पानी भरा इन दोनों के बीच, तो टेथिस सागर का उद्भव हुआ। ऐसे टेथिस सागर का खुला की संज्ञा प्रदान की गई है। और जुरासिक शक में गोंडवाना का विखंडन हो गया, गोंडवाना लैंड जो निचले का भाग है उसका भी विखंडन हो गया, कब? जुरासिक शक में। और फलस्वरूप दक्षिणी प्रायद्वीपीय भारत, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका, अफ्रीका एक दूसरे से अलग हो गए, पृथक हो गए। और ज्वारीय बल के प्रभाव से ये सभी स्थलखंड सीमा पर तैरते हुए दूर चले गए। अब आप देखिए, सभी जानते हैं आप लोग कि कम घनत्व के हैं और नीचे अधिक घनत्व है, तो ऊपर तैर ही सकते हैं, डूब तो सकते नहीं है। तो आप देखिए तैरते हुए दूर चले गए एक दूसरे से। और इसी बल से इसी काल में उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका क्रमशः यूरोप और अफ्रीका से पृथक होकर पास की दिशा में प्रवाहित होने लगे। इन्होंने कहा कि पहले यूरोप से जुड़ा हुआ था उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका अफ्रीका महाद्वीप से जुड़ा हुआ था। यहां आप लोगों को देखने को भी मिलेगा। इन्होंने इस तरह से कहा कि जो उत्तरी अमेरिका है ना, ये पहले यूरोप से जुड़ा था और जो दक्षिणी अमेरिका है ना, ये अफ्रीका से जुड़ा था, लेकिन अलग होने के कारण ये तैरते हुए दूर चले गए और आज की वर्तमान स्थिति में दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे यूरोप और अफ्रीका से पृथक होकर पास की दिशा में प्रवाहित प्रवाहित होने लगे। इन दोनों के पश्चिम के प्रवाह के कारण अटलांटिक महासागर का उद्भव हुआ। अब आप देखिए अलग होंगे तो बीच में जो रास्ता होगा उसी को अटलांटिक महासागर दे दिया इन्होंने नाम। और इसी प्रायद्वीपीय भारत का उत्तर और ऑस्ट्रेलिया का पूरब और अंटार्कटिका का दक्षिण की ओर प्रवाह हुआ। जो आज आप लोग प्रायद्वीपीय भारत देख रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया देख रहे हैं का पूरब और अंटार्कटिका का दक्षिण की ओर प्रवाह हुआ और फलस्वरूप हिंद महासागर का उद्भव हुआ। आज के समय में आप देख रहे हैं हिंद महासागर आपको देखने को मिल जाता है यहाँ, तो इसका भी उद्भव इसी तरह से हुआ। ये सब अलग अलग हुए तो बीच में रास्ता रहा और पानी के लिए देखिए सीधा सा मतलब है, उसे जहाँ रास्ता मिलेगा वहीं जा घुसेगा, तो पानी इस तरह से हुआ।
और स्थलमंडलों की प्रवाह की गति समान नहीं थी, बीच बीच में इनमें व्यवधान उत्पन्न हो, हुआ था और महासागरों के मध्य में कटकों का निर्माण हो गया। ज्यों ज्यों स्थलखंडों के का अतिक्रमण पैंथालासा पर बढ़ता गया त्यों त्यों इसका आकार छोटा होता गया और वर्तमान समय में इसे प्रशांत महासागर के नाम से जाना जाता है। ऐसा कहा गया कि देखिए पहले आज जो आप लोग प्रशांत महासागर देख रहे हैं, सबसे बड़ा प्रशांत महासागर ही है और जो जितना शांत बड़ा होता है उतना ही शांत रहता है, इसका भी उदाहरण है प्रशांत महासागर। तो ऐसा कहा कि ये जिस इसमें जैसे जैसे आप देखिएगा अतिक्रमण महाद्वीपों का होता गया, स्थलखंडों का होता गया, तो आपका प्रशांत महासागर छोटा होता गया और ये अलग अलग नाम महा हिंद महासागर या आपका ये अटलांटिक महासागर इन्हीं में से अलग हो गए, ठीक है। और अभी तो आप देखते हैं द्वीपीय आप लोगों को द्वीप देखने को मिलते हैं बीच बीच में, तो ये भी आप देखेंगे रोक रोक कर स्थलखंड का निर्माण हुआ। और वेगनर ने ये भी कहा, स्पष्ट किया कि जब उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका का पश्चिम की दिशा में विस्थापन हो रहा था, यानी कि बंटवारा हो रहा था, दूर जा रहे थे, तो सीमा के अवरोध के कारण इनके पश्चिमी किनारे पर मोड़ें पड़ गईं और ये मोड़ें निरंतर विकसित होती रही और फलस्वरूप रॉकी और एंडीज पर्वतों का निर्माण हुआ है। और इसी प्रकार यूरेशिया प्रायद्वीपीय भारत और अफ्रीका का भूमध्य रेखा की ओर विस्थापन हुआ और फलस्वरूप हिमालय और आल्प्स पर्वतों का निर्माण हुआ। और वास्तव में अफ्रीका और प्रायद्वीप भारत और यूरेशिया के मध्य टेथिस भूसन्नति थी और इसके अलावा इसके मलबा की विशाल राशि नदियों द्वारा जमा की गई थी। और जब प्रायद्वीपीय भारत और अफ्रीका के उत्तर और यूरेशिया का दक्षिण की ओर विस्थापन हुआ, खिसकना हुआ, तब मलबा में मोड़े पड़ने लगी और फलस्वरूप इन पर्वत श्रेणियों का निर्माण हुआ। क्या हुआ? निर्माण हुआ। और वेगनर का विचार का विचार है कि समुद्री द्वीपमाला तोरण की उत्पत्ति महाद्वीपों के विस्थापन में गति की कमी के कारण हुई है। एशिया के पूर्व तटों पर विद्यमान द्वीपों की उत्पत्ति एशिया के पश्चिम दिशा में खिसकाव और पश्चिमी द्वीप समूह की उत्पत्ति उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका की ज्वारीय बल के कारण पश्चिम दिशा में विस्थापन के कारण कुछ भाग पीछे छूट जाने से हुई है। और इन्होंने छूटे हुए भागों के विषय में स्पष्ट किया कि इनका संबंध समुद्र तली तल से तली से होता है। जो छोटे छोटे महाद्वीप देख रहे हैं ना, उन्हीं की बात हो रही है। आज आप देखिए प्रशांत महासागर में आप देखते होंगे कि क्या है आपका, क्या है आपका जापान भी तो आप लोग देखते हैं, कई छोटे छोटे द्वीप देखते हैं, जलीय द्वीप। धरातल पर कई प्रकार के परिवर्तन हुए और इनका इसका इतिहास तिरोहित है और आंतरिक शक्तियों को केवल माना जाता है। जितने भी सिद्धांत हैं वे विषय संबंधी समस्याओं के समाधान में पूर्ण रूप से सक्षम नहीं है। और ऐसी दिशा में या दशा में जो सिद्धांत अधिक समस्या का समाधान करता है उसे अच्छा माना जाता है। अब आप देखिए सबके पास सटीक जानकारी तो कोई नहीं है, लेकिन जो अच्छा सबसे अच्छा है उसी को एक तरह से अच्छा मान लिया जाता है।
और आप देखेंगे कि महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत अधिक समस्याओं का समाधान करता है और फलस्वरूप इसे ही अच्छा सिद्धांत माना जाता है, परंतु इसे सत्य सिद्धांत नहीं कहा जा सकता है। आगे अगर आप देखिए किसी और ने अच्छी व्याख्या की और अच्छा शोध किया और उससे और आप देखिए अच्छे से समझा गया तो उसे और अच्छा मान लिया जाएगा। और अथवा यही नहीं कहा जा सकता है कि वैगनर द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत महाद्वीप और महासागरों की उत्पत्ति संबंधी समस्या सभी समस्याओं का समाधान प्रस्तुत करता है। लेकिन आप देखेंगे एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो इसके कुछ लोग इसके पक्ष में होंगे, कुछ लोग इसके विपक्ष में होंगे। तो इसके पक्ष में जो विचार दिए गए हैं कुछ विद्वानों के द्वारा, उन्हें हम लोग एक एक करके देखते हैं पहले। तो इसमें वैगनर के महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत का सबसे महत्वपूर्ण तथ्य विश्व के विभिन्न स्थल खंडों के बीच साम्य स्थापना है, यानी कि समानता देखने को मिली है। और वैगनर ने बताया कि अटलांटिक, वैगनर साहब ने क्या बताया कि अटलांटिक अटलांटिक महासागर के पूर्व और पश्चिमी तटों की रूपरेखा को देखने से यह लगता है, प्रतीत होता है कि ये सभी स्थलखंड पहले इकट्ठे थे, बाद में उत्तरी और दक्षिण अमेरिका के बीच के पश्चिम की ओर खिसकने और अटलांटिक महासागर का निर्माण हुआ है। इन्होंने ये कहा है सीधा सा कि इन्हें हमें देखने के बाद ये समरूपता मालूम चलती है, समान तट दिखाई देते हैं और ये देखने को मिलता है कि ये पश्चिम की तरफ जैसे ही दक्षिण अमेरिका और उत्तरी अमेरिका खिसका तो बीच में जो स्थान खाली हुआ इसे इन्होंने क्या कह दिया, इससे किसका, अटलांटिक महासागर का निर्माण हुआ। और आप देखिए कि यूरोप से कहा जा रहा है कि उत्तरी अमेरिका का विस्थापन हुआ है, अलग हुआ है, और आप दक्षिण अमेरिका का अलगाव किससे हुआ है, अफ्रीका महाद्वीप से। तो इस तरह की बात कही जा रही है। और ब्राजील का उभार गिनी की खाड़ी में ली की भांति सटाया जा सकता है। और इसी प्रकार पश्चिमी ग्रीनलैंड, बेफिनलैंड और एल्स एल एल्समिलैंड और उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट के अन्य भागों का पश्चिमी यूरोप के तट के साथ निकट का संबंध स्थापित किया जा सकता है। और इसी प्रकार से इथोपिया और इरिटिया के तट भी पश्चिमी भारत और पाकिस्तान के तट से मिलाए जा सकते हैं। यानी कि वही पजल्स की बात हो रही है सीधी सी, मतलब कि अगर हम लोग सबको एक करके फिट करें तो आराम से फिट हो सकते हैं एक जगह, ठीक है। तो उन्हीं की बात कर रहे हैं। और ये आप देखिएगा यहाँ भी आप लोग ब्राजील देख रहे हैं, Cameroon, Argentina, Falkland, Cape Verde, Kalahari, Angola, एक कागो बेसिन, कैमरून, एक गोंडवाना, प्राचीन ग्रेनाइट, कोर्टेसियस और सेल्यूरियन, कार्बोनिफेरस, पूर्वी सेलुरियन, ठीक है, तो इन्हें भी याद रखिएगा। दूसरा इन्होंने एक और आधार दे इसके पक्ष में दिया जा रहा है विचार, भूवैज्ञानिक समानता। तो इसमें कहा जा रहा है कि अटलांटिक महासागर, क्या अटलांटिक महासागर के पूर्व और पश्चिम में स्थित थल भागों को भूवैज्ञानिक भूवैज्ञानिक रचना में भी समानता वेगनर के विचारों की पुष्टि करती है। यानी कि दूसरा भी विचार इनके पक्ष में दिया जाता है। क्या कहा जाता है कि जो अटलांटिक महासागर है, क्या है, अटलांटिक महासागर है। अब आप लोग कहेंगे कि अटलांटिक महासागर को भी दिखा दीजिए कि अटलांटिक महासागर कहाँ है। चलिए तो इसे भी देख लीजिए map में आप लोग अटलांटिक महासागर को। चलिए भारत के map पर चलते हैं और आप देखिए कि और अच्छे से देखना है तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं ये दक्षिण अंध महासागर हो गया, यानी कि दक्षिण अटलांटिक महासागर हो गया, और ऊपर वाला भाग आप देखेंगे तो उत्तरी अटलांटिक महासागर हो गया, ठीक है। और यहाँ आप लोग जाएंगे तो ऊपर आर्कटिक महासागर आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा। देखिए ये आर्कटिक महासागर है, और यहाँ आप लोग देखेंगे तो हिंद महासागर देखने को मिलेगा। ये प्रशांत महासागर है यहाँ पूरा, ठीक है। और इस तरफ आएंगे तो यहाँ भी प्रशांत महासागर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसे आप देखिए, इसी की बात हो रही है, इन्हीं की बात हो रही है। यहाँ प्रशांत महासागर है, दक्षिण प्रशांत महासागर, ऊपर उत्तर महा उत्तर प्रशांत महासागर नाम दे दिया गया है। इसी तरह से उत्तरी अटलांटिक महासागर कह दिया, दक्षिणी अटलांटिक महासागर या अंध सागर नाम दे दिया गया। ये एक ही है एक तरह से आप देखिए मान लीजिए, और ये भूमध्य रेखा के कारण अलग अलग है, इसलिए उत्तर दक्षिण कह दिया। तो इसमें आप लोग देखेंगे अटलांटिक महासागर के पूर्व और पश्चिम के में स्थित थल भागों की भूवैज्ञानिक रचना में भी समानता वेगनर के विचारों की पुष्टि करता है। और अमेरिका और यूरोप में स्थित हर्सिनियन बलन जोड़ों के मिलाने से एक रेखा पर बैठते हैं और यह एक ही काल में बने हैं। बैली ने वेगनर के सिद्धांत का समर्थन करते हुए बताया कि उत्तरी ब्रिटेन के कैलेडोनियन वलन अमेरिका में अपलेशियन के रूप में विस्तृत है, जो कि हर्सिनियन वलन को पेंसिल्वानिया में काटते हैं, और इससे आगे हर्सिनियन वलन कैलेडोनियन वलन के उत्तर में स्थित है और कैलेडोनियन वलन द्वारा उत्तर में पश्चिम पश्चिमी स्पिट्सबर्जन और पूर्वी ग्रीनलैंड तक फैले हुए हैं। और तीसरा और विचार इनके समर्थन में दिया जाता है तो नवीन वलन वलन पर्वतों का निर्माण।
ये इसमें किस तरह से कहा जाता है, विश्व में नवीन बलित पर्वतों का वितरण भी वेगनर के विस्थापन सिद्धांत के आधार पर दर्शाया जा सकता है। उत्तरी अमेरिका में के रॉकीज और दक्षिण अमेरिका में आप देखेंगे एंडीज पर्वतों का निर्माण इन महाद्वीपों के पश्चिम दिशा में खिसकने से हुआ है। और इस प्रकार हिमालय, अल्प, अल्पस, एटलस पर्वत श्रेणियों का निर्माण लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड के भूमध्य रेखा की ओर खिसकने से टेथिस सागर के तलछट में बलन पड़ने के फलस्वरूप हुआ है। तो ये पूछ लेगा कई बार आपसे कि इन महासागर महा एक तरह से आप देखिए जो पर्वत हैं, चाहे आप देखिए रॉकीज हो, एंडीज हो, या आप देखिए कि हिमालय हो, अल्पस हो, एटलस हो, इनका निर्माण किस तरह से हुआ है, तो इनके बारे में जो छोटे छोटे पॉइंट दिए गए ना, इन्हें जरूर आप लोग याद रखिएगा। एक और आप देखिए इनके पक्ष में विचार दिया जाता है, एक कौन सा विचार है, पुरातन जलवायु का। और कुछ ऐसे प्रमाण मिले हैं जिनसे पता चलता है कि आज से लगभग 30 करोड़ वर्ष पहले कार्बोनिफेरस युग में कार्बोनिफेरस युग में दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका और मालागासी, प्रायद्वीपीय भारत, दक्षिणी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, तस्मानिया, अंटार्कटिक महाद्वीप में बहुत शीतल जलवायु थी। यानी कि मैंने जो बताया ना आप लोगों को, यानी कि कहने का मतलब सीधा सा आप लोग समझिए, यहाँ की बात हो रही है, इस भाग में यहाँ, और आप देखेंगे यहाँ और यहाँ एक समान जलवायु देखने को मिली है और बहुत ही शीतल जलवायु थी। और ये सभी प्रदेश दूर दूर तक बर्फ से ढके हुए थे। और वर्तमान युग में दक्षिण दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और प्रायद्वीपीय भारत उष्ण अथवा उपोष्ण कटिबंध में स्थित हैं। और इन क्षेत्रों में इतने बड़े पैमाने पर जलवायु संबंधी परिवर्तन केवल महाद्वीपों के विस्थापन द्वारा ही स्पष्ट किया जा सकता है। और इसे स्पष्ट करने के लिए वेगनर महोदय ने सन 1915 में कार्बोनिफेरस युग के हिमावरण का मानचित्र तैयार किया और उन्होंने बताया कि उस समय अंटार्कटिक महाद्वीप दक्षिण अमेरिका और प्रायद्वीपीय भारत के एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे और दक्षिण ध्रुव दक्षिण ध्रुव के निकट स्थित थे और बाद में भी विस्थापन के कारण अपनी वर्तमान स्थिति में आ गए। इसी कारण आप देखेंगे यहाँ शीतल जलवायु देखने को मिलती है। एक और इनके पक्ष में आप देखिए विचार दिया जाता है, ये पुरा जीवाश्मी साक्ष्य, पुरा जीवाश्मी साक्ष्य, इसमें क्या कहा जा रहा है, अटलांटिक महासागर के पूर्व और पश्चिमी तटों पर मीजो मीजोसोर्स जंतु तथा फर्न एवं गिलोसोप्टारिस वनस्पति के जीवाश्म में बहुत अधिक साक्ष्य पाया गया है। और इससे जीवाश्म दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका के दक्षिण ध्रुव से 540 किलोमीटर से भी कम दूरी पर पाए जाते हैं। और इनके बीजों का व्यास कई किलोमीटर होता है और ये इतने भारी होते हैं कि वायु इन्हें उड़ाकर अटलांटिक महासागर के पार नहीं ले जा सकती है। वही मैं कह रहा हूँ कि मान लीजिए कि आप देखिए इतनी हिम्मत नहीं है कि यहाँ से वायु इन्हें उड़ाकर यहाँ दक्षिण अमेरिका में ले जाए, या आप देखिए कि किसके अटलांटिक महासागर के इस कोने में इस कोने से उड़ा कर ले जाए। तो ये क्या मान लिया जाएगा कि पहले भाई ये दोनों एक हुआ करते होंगे, इसीलिए आप देखिए कि यहाँ से यहाँ दोनों वनस्पतियाँ समान मिल रही हैं, जीव जंतु समान मिल रहे हैं, जीवाश्म समान मिल रहे हैं, ठीक है। यही हो सकता है इनका एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने का। और दक्षिणी महाद्वीपों के विस्तृत क्षेत्र में इनके अवशेषों का पाया जाना महाद्वीपीय विस्थापन की संकल्पना को ठोस आधार प्रदान करता है। और मेजो मीजोसॉर्स जलीय सरीसृप के जीवाश्म दक्षिण पूर्वी अमेरिका और दक्षिणी अफ्रीका में ही मिलते हैं। और यदि मैं मीजोसोर्स तैर सकता तो उनका वितरण समीपवर्ती महाद्वीपों अर्थात उत्तरी अमेरिका और यूरोप में भी मिलना चाहिए था, मिलता। और इसलिए ऐसा मान लिया गया कि पहले ये दोनों एक थे, और कौन सा, अफ्रीका महाद्वीप और दक्षिण अमे-, दक्षिण अमेरिका, ठीक है। और परंतु वास्तविक स्थिति यह नहीं है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि इन जीवों का यह वितरण दोनों भूखंडों के जुड़े होने के कारण ही संभव हो सकता है। और लिस्टरोसॉर्स के जीवाश्म दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका, दक्षिणी अफ्रीका, एशिया और अंटार्कटिका में मिलते हैं। और जे ए जीव पराजीवी और मध्यजीवी महाकाल के स्तनधारी सादृश्य सरीसृप हैं थे और ये जीव स्थलवासी थे जो विशाल महासागरों को तैरकर पार करने में असमर्थ थे। और इससे यह सिद्ध होता है कि ये सभी दक्षिणी महाद्वीप प्राचीन काल में एक दूसरे से जुड़े हुए थे और ये दूसरे से जुड़े हुए थे और जो एक भाग था उसे गोंडवाना लैंड कह दिया, उसी से ये सभी भाग अलग हुए। जब तैर नहीं सकता है कोई तो उस इस महाद्वीप से उस महाद्वीप में कैसे पहुंच जाएगा? एक ही हो सकता है कि पहले ये महाद्वीप इससे जुड़ा हुआ होगा। दूसरा आप देखिए कि एक और विचार इनके समर्थन में कहा जाता है और इसमें आप देखेंगे क्या कहा जाता है, जंतुओं का व्यवहार। स्कैंडे स्कैंडिनेवियाई के उत्तरी भाग में लेमिंग्ज जैसे कुछ ऐसे जीव पाए जाते हैं जो ऋतु विशेष में पश्चिम की ओर यात्रा करते हैं, यानी कि इस तरह से, और पश्चिम की ओर बहुत दूर पहुंचकर ये अटलांटिक महासागर के तट पर पहुंच जाते हैं और इसमें कूदकर अपने प्राण दे देते हैं। और इन जीवों के इस प्रकार के आचरण व्यवहार से यह निष्कर्ष निकाला जाता है कि ये जीव किसी ऐसे भूखंड की खोज में निकले हैं जिसमें उनके पूर्वज परिचित थे और किंतु वह भूखंड अब वहाँ नहीं है। और वस्तुतः इन जीवों की यह आदत उस समय से चली आ रही है जबकि उत्तरी अमेरिका और यूरोप से उत्तरी अमेरिका को चले जाते थे। आज भी यह देखा जाता है कि शीत ऋतु में साइबेरिया से कई पक्षी भारत में प्रवास के लिए आते हैं और कई भारतीय पक्षी ऋतु विशेष में हिमालय की ओर चले जाते हैं। तो ऐसा माना जा रहा है कि पहले एक हुआ करते होंगे, तो इसलिए ये ऐसी ऐसा व्यवहार कर रहे हैं, ऐसा काम कर रहे हैं, ठीक है।
ये आप देखिए दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका की प्राचीन संभावित स्थिति, ये आप देखिए दक्षिण अमेरिका है, ये अफ्रीका है, जुड़ गया, समझ रहे हैं आप लोग। और यहाँ आप देखिए खिसका हुआ है और ये यहाँ है, लेकिन इन दोनों को जोड़ा तो इस तरह से फिट बैठ गया। तो ये भी कहा जाता है कि समानता है, इनमें समरूपता है। एक सातवां विचार और इनके पक्ष में दिया जाता है। इस सातों को आप लोग याद रखिएगा जब आप लोग मुख्य परीक्षा में लिख रहे होंगे आंसर, तो वहाँ इनका, इनके समर्थन में भी आप लोगों को कुछ विचार देने होंगे। तो विश्व के, विश्व में कोयले का वितरण, विश्व के अधिकांश कोयला क्षेत्र यूरेशिया में पाए जाते हैं और विद्वानों का ऐसा मानना है, विचार है कि कोयले का निर्माण कार्बोनिफेरस युग में वनस्पति के दबने और सड़ने से हुआ है। जो वनस्पति दबी सड़ी उससे ही कोयला बना है। परंतु वर्तमान जलवायु को देखते हुए इन प्रदेशों में इतनी अधिक वनस्पति की कल्पना करना कठिन है। और वेगनर महोदय ने यह स्पष्ट किया कि कार्बोनिफेरस युग में भूमध्य रेखा यूरेशिया से होकर गुजरती थी और इसलिए उस समय वहां पर उष्णकटिबंध जलवायु पाई जाती थी और वहां घने वनों का विकास हुआ और कोयले का निर्माण हुआ। ये भी इनके पक्ष में दिया जाता है। एक और आप देखेंगे इनके पक्ष में क्या कहा जाता है, महाद्वीपों के विस्थापन के लिए बल। तो वेगनर के सिद्धांत, सिद्धांत की सबसे अधिक आलोचना उस द्वारा सुझाए गए महाद्वीपों के विस्थापन संबंधी बलों के संबंध में हुई है। विद्वानों का मत है कि वेगनर द्वारा सुझाए गए दो बल, गुरुत्वाकर्षण और ज्वारीय बल, पर्याप्त नहीं है। और सन 1916 में सोएडर ने वेगनर का समर्थन करते हुए एक तीसरे बल की व्याख्या की थी। यह शक्ति पृथ्वी के अक्ष का अग्रचलन से संबंधित है और इससे महाद्वीपों का विस्थापन पश्चिम की ओर तथा भूमध्य रेखा की ओर संभव है और यह शक्ति 0 डिग्री अक्षांश पर अधिकतम और 36 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश पर न्यूनतम होती है। तो ये भी पक्ष इन्हीं के विचार दे दिया जाता है कि इसमें एक और बल काम करता था, एक और शक्ति काम करती थी, दो शक्तियों के बस की बात नहीं थी, ठीक है। एक और इनके पक्ष में कहा जाता है विस्थापन के वास्तविक प्रमाण। तो सन 1823 में, 1870 में, 1917 में ग्रीनलैंड और उत्तरी अमेरिका के बीच मापी गई दूरियों से इस तथ्य का पता चला है कि ग्रीनलैंड उत्तरी अमेरिका की ओर 32 मीटर प्रति वर्ष की गति से खिसक रहा है और इंग्लैंड और ग्रीनलैंड के बीच सन 1873 में और 1907 में मापी गई दूरियों से यह ज्ञात होता है कि ग्रीनलैंड और इंग्लैंड के बीच की दूरी 35 गज की वृद्धि हो गई है। बहुत कम खिसकता है, मालूम भी नहीं चलता है। आप समझ रहे हैं, एक दो साल में आप देखिए एक आध इंच, आधा इंच, लेकिन आप देखिए लंबे समय के बाद इस दूरी को मापेंगे तो जरूर उसमें फर्क हमें देखने को मिलेगा। तो ये भी इनके पक्ष में एक तरह से समर्थन है, विचार है। अब इनके विपक्ष में क्या दिया जाता है, अब आलोचना भी तो करेंगे कि नहीं ऐसा नहीं है, कई लोग वो भी तर्क लेके आ जाएंगे।
आप लोग अगर आप देखिए, अभी भी आप लोग देखते हैं, कोई विचार आप लोग रखते हैं, कोई बात रखते हैं, तो उसके पक्ष में आपके पास तर्क होते हैं, विचार होते हैं, आधार होता है, साक्ष्य होते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी मिल जाएंगे जो आप देखते हैं कि उसके विपक्ष में भी कोई तर्क देने लगेंगे और उनके तर्कों में भी दम होने लगेगा, दम दिखता है थोड़ा बहुत। तो विपक्ष में भी वेगनर के, वेगनर और उनके अनुयायियों ने महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत को ठोस आधार प्रदान करने का भरसक प्रयत्न किया, लेकिन इसके लिए, इसके लिए पर्याप्त सामग्री भी एकत्रित की और परंतु इसमें अनेक त्रुटियां रह गईं और जिससे इस सिद्धांत को, की, को कटु आलोचना का सामना करना पड़ा और इसके विपक्ष में निम्नलिखित विचार प्रकट किए जाते हैं। और वैसे भी आपने देखा होगा कि हमारी सरकार के द्वारा कोई फैसला लिया जाता है, कोई योजना लाई जाती है, कुछ निर्णय लिए जाते हैं, तो आप देखिए उसके पक्ष में भी बहुत सारे लोग बोलने वाले होते हैं, उनके अपने तर्क होते हैं पक्ष में बोलने वाले के, बहुत सारे विरोध में भी खड़े हो जाते हैं, उनके पास भी अपने तर्क होते हैं बोलने के लिए। तो उन्हीं की बात हो रही है। और इसके विपक्ष में निम्नलिखित विचार प्रकट किए जाते हैं। ये विचार क्या क्या है? सबसे पहले तो कहा जाता है साम्य विस्थापन में त्रुटि। तो वेगनर के सिद्धांत का मूल तत्व महाद्वीपों की साम्य स्थापना है, परंतु कई विद्वानों ने इसे त्रुटिपूर्ण बताया और उनका विचार है कि साम्य स्थापना किसी सीमा तक की तक ही शुद्धि है। यदि दक्षिण अमेरिका को गिनी के तट से मिलाया जाए तो उसमें 15 डिग्री का अंतर रह जाता है। और सुसर्ट ने अटलांटिक महासागर के विपरीत तटों में साधारण साम्य ही माना, जो बिना विस्थापन के भी स्पष्ट किया जा सकता है। यानी कि कह दिया इन्होंने कि चलिए आप लोग कहते हैं कि दक्षिण अमेरिका और अफ्रीका महाद्वीप को मिला रहे हैं, समानता दिखाई दे रही है, लेकिन बाकी का भी तो ध्यान रखना होगा। अगर आप देखिए दक्षिण अमेरिका के को गिनी के तट से मिलाया जाए तो वहां 15 डिग्री का अंतर देखा जा रहा है। तो ये कहकर भी इनकी आलोचना की जाती है, इस सिद्धांत की आलोचना की जाती है, इसके विपक्ष में ये मत आधार दिया जाता है। दूसरा, विस्थापन की दिशा से असहमति। तो वेगनर ने विस्थापन के लिए दो दिशाओं का वर्णन किया है, एक विस्थापन पश्चिम की ओर, दूसरा भूमध्य रेखा की ओर। और एफ बी टेलर ने दोनों ध्रुवों को विस्थापन का केंद्र माना है और उनके अनुसार हिमालय, अल्प्स, रॉकी पर्वत श्रेणियां और पूर्वी पश्चिमी द्वीप समूहों समूहों ऐसे विस्थापन की ही बाह्य सीमाएं हैं। जे डब्ल्यू इवांस ने अफ्रीका महाद्वीप को ही विस्थापन का केंद्र माना है और उनका विचार है कि अफ्रीका के से विस्थापन पूर्व, पश्चिम और दक्षिण की ओर प्रशांत महासागर के केंद्र की ओर बढ़ा है। तीसरा और इनके पक्ष में दिया जाता है, इसके विपक्ष में आलोचना की जाती है, महाद्वीपों का वर्तमान वितरण विस्थापन के अनुकूल नहीं है। तो वेगनर की मान्यता है कि महाद्वीपों का एक विस्थापन भूमध्य रेखा की ओर हुआ, यदि यह सत्य है तो अधिकांश महाद्वीपों को भूमध्य रेखा के पास ही एकत्रित होना चाहिए, परंतु ऐसा नहीं है। होम्स का होम्स का कथन है कि क्योंकि महाद्वीप भूमध्य रेखा के पास अधिक मात्रा में एकत्रित नहीं है और इसलिए कोई अन्य शक्ति कार्यरत नहीं होगी, इन्होंने ये भी कहा है। एक और इनके विपक्ष में एक मत दिया जाता है, विस्थापन के लिए शक्तियों का अपर्याप्त होना।
तो पश्चिम दिशा और भूमध्य रेखा की ओर विस्थापन के लिए वैगनर ने जिन शक्तियों का उल्लेख किया है, विद्वानों ने उन्हें बहुत ही अपर्याप्त बताया और इनकी बड़ी कड़ी आलोचना भी की। और महाद्वीपों का पश्चिम की ओर विस्थापन करने के लिए वैगनर ने जिस ज्वारीय शक्ति का वर्णन किया वह वर्तमान ज्वारीय शक्ति से एक हजार करोड़ गुना अधिक होनी चाहिए और पहले तो इतनी अधिक ज्वारीय शक्ति नितांत ही असंभव है और यदि इसे संभव मान भी लिया जाए तो यह एक वर्ष में ही पृथ्वी के घूर्णन को बंद कर देती। तो ये भी कहकर इनकी आलोचना की जाती है, इनके सिद्धांत की आलोचना की जाती है। और वैगनर द्वारा महाद्वीपों का भूमध्य रेखा की ओर विस्थापन का कारण गुरुत्वाकर्षण तथा प्लावनता के केंद्र के बीच अंतर बताया बताया। इसमें आप देखेंगे बताया गया हुआ यह शक्ति 45 डिग्री अक्षांश पर अधिकतम, परंतु वहां पर भी यह गुरुत्वाकर्षण बल का एक बीसवा से एक तीसवा लाखवा भाग ही है और इतने बड़े बल द्वारा अधिक श्यानता वाले अंध स्तर में महाद्वीप गति नहीं कर सकते। और कुछ पॉइंट है यहाँ टेलर की महाद्वीपीय विस्थापन परिकल्पना को भी आप लोग देख लीजिए। तो टेलर एफ बी ने महाद्वीपीय विस्थापन की परिकल्पना टर्सरी टर्सरी युग युगीन मोड़दार पर्वतों की उत्पत्ति की समस्या के समाधान के लिए सन 1908 में प्रस्तुत किया और एक इसका प्रकाशन 1910 में किया गया। इसके समक्ष कुछ दो समस्याएं थी, रॉकीज और एंडीज पर्वतों का उत्तर से दक्षिण दिशा में विस्तार की समस्या और हिमालय, आल्प्स और काकेसस पर्वतों का पूर्व से पश्चिम दिशा में विस्तार की समस्या। टेलर मोड़दार पर्वतों की उत्पत्ति तथा उनकी दिशा में भिन्नता का प्रतिपादन किया और इन्होंने संकुचन सिद्धांत के विपरीत विस्थापन सिद्धांत की परिकल्पना प्रस्तुत की और महाद्वीपों के प्रभाव प्रवाह की संकल्पना संबंध में संबंधी यह परिकल्पना एक दूसरा प्रयास है। और इनके बहुत पहले अंटोनियो स्त्रीडर ने प्रथम प्रयास अठारह सौ अंठावन में किया था। और टेलर ने स्पष्ट किया कि क्रेटेशियम युग में दो स्थलखंड स्थलपिंड थे, लॉरेशिया और गोंडवाना लैंड। लॉरेशिया उत्तरी ध्रुव और गोंडवाना लैंड दक्षिणी ध्रुव के निकट स्थित थे। और महाद्वीपों का निर्माण सियाल द्वारा हुआ है और महासागरों और समुद्र के नीचे सियाल का अभाव है और अथवा बहुत पतली पेटी के रूप में सियाल का विस्तार है। सियाल के नीचे गाढ़े द्रव का मंडल है जिसे सीमा कहा जाता है। सियाल लगातार सीमा पर तैर रहा है और वास्तव में क्रेटेशियस युग में चंद्रमा पृथ्वी के अत्यधिक निकट था और फलस्वरूप इसकी आकर्षण शक्ति का प्रभाव स्थल पिंडों पर अधिक पड़ रहा था और ज्वारीय बल के कारण स्थल पिंडों के का प्रभाव भूमध्य रेखा और तथा पश्चिम की ओर होने लगा और लॉरेशिया का प्रभाव दक्षिण में भूमध्य रेखा की ओर होने लगा और जिस कारण ध्रुवों के पास खिंचाव की शक्तियां कार्य करने लगी और ज्यों-ज्यों इसका प्रभाव दक्षिण की ओर हो रहा था तो खिंचाव की शक्ति बढ़ा बढ़ती जा रही थी और कालांतर में लॉरेशिया का विभाजन हो गया और फलस्वरूप बेफिन की खाड़ी, सागर, डेवे, डेविस जलडमरू आदि का निर्माण हुआ और गोंडवाना लैंड का प्रवाह उत्तर की ओर भूमध्य रेखा की ओर प्रारंभ हो गया और खिंचाव की क्रिया से इस स्थल खंड का भी विभंजन हो गया। ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका के चारों ओर विशाल जलराशि फैल गई। तो यही कहा जा रहा है। इस तरह से आप देखेंगे कि आपका क्या जो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत होता है वो भी कवर हो जाता है। महाद्वीपीय विस्थापन पढ़ लेते हैं आप लोग, इसे एक से दो बार पढ़िएगा आप लोग और NCERT जरूर पढ़ लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो चलिए अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे भूचुंबकत्व के मूल सिद्धांत के बारे में। भूचुंबकत्व के मूल सिद्धांत के बारे में देखिए, कोशिश है एक अच्छी करने की, सब कुछ अच्छा हो, लेकिन अगर फिर भी कोई कमी रह जाती है, कोई सुझाव आपके पास हो कि और बेहतर इसे अच्छे से पढ़ाया जा सकता है, किया जा सकता है, सवाल हो कोई आपका, तो आप लोग नीचे बेझिझक बताइएगा और अगर आपका सुझाव सही है तो उसे ज़रूर माना जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं, आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए।